मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स। इस समय मौजूद है मुम्ब्रा के चूहा पुल पर। जिस तरह से हमने आपको कल एक खबर दिखाई थी, एक अरबाज शेख नाम का लड़का जिसकी उम्र 20 से 22 वर्ष बताई जा रही है, कल इसी चूहा पुल पर उस लड़के ने छलांग लगा दी थी। आपको बता दें कि कल करीब डेढ़ से दो बजे के बीच में उस लड़के ने यहाँ चूहा पुल से छलांग लगाई थी और करीब डेढ़ से दो इस वक्त का समय हो रहा है, यानी कि 24 घंटा हो गया है, लेकिन अभी तक उसका कुछ पता नहीं चल सका है। हालांकि कल जिस वक्त हादसा हुआ था उस वक्त भी दमकल के दमकल विभाग की टीम यहाँ पर आई थी और आज सुबह के वक्त भी अग्निशामन दल और टीडीआर और आपात्ति व्यवस्थापन की टीम यहाँ पर पहुँची थी। लेकिन परिवार के लोगों का कुछ और ही कहना है, उनसे भी हम बात करेंगे। लेकिन आपको बता दें कल अरबाज शेख ने जो इसी जगह से बताया जा रहा है, इसी जगह से कल उसने इस खाड़ी में छलांग लगाई थी और उसे लास्ट बार उस तरफ के हिस्से पर देखा गया था। उसके बाद से अरबाज का कुछ पता नहीं चल रहा है। 24 घंटे लगभग बीत चुके हैं, परिवार के लोगों का बुरा हाल हो चुका है, लेकिन अभी तक उसका कुछ पता नहीं चल रहा है। दमकल विभाग के लोग यहाँ पर आए सुबह में और सर्च किए चले गए। तीन तीन जो है टीमें यहाँ पर आई थी, लेकिन उसके बावजूद परिवार के लोग जो है अलग ही उनका कुछ कहना है। हम उनसे बात करने की कोशिश करेंगे कि आखिर इस मामले में उन लोगों का क्या कहना है, क्योंकि 24 घंटे का समय जो है अब बीत चुका है और अभी भी किसी भी तरह का अरबाज का कुछ पता नहीं चल रहा है। यहाँ पर परिवार के लोग मौजूद हैं। क्या कहेंगे आप लोग, सुबह के वक्त जो है यहाँ पर टीडीआर, आपात्ति व्यवस्थापन, दमकल विभाग के लोग यहाँ पर आए थे?
सुबह पहले वो लोगों ने मुझे कल छः बजे सुबह में, मतलब रात में मुझे बोले थे कि छः बजे साढ़े छः तक आपका काम स्टार्ट हो जाएगा, आपको आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम लोगों ने उन लोगों के ऊपर बिलीव किए कि चलो कल पूरा दिन तो उन लोगों ने वैसे ही निकाल दिए, किसी ने हमारी एक परसेंट भी हेल्प नहीं किया। सिर्फ एक काम ज़रूर कर रहे थे कि आते थे और हमको भगा देते थे, आते थे और हमको भगा देते थे। फिर उनके जाते ही हम लोग वापस आके खड़े हो जाते थे। अपनी तरफ से बोट उतारते थे, अपनी तरफ से लड़के उतारते थे, चाहे उनको तैरना आता है नहीं आता है, लेकिन हमको अपने बच्चे की फ़िक्र है तो हम उतारते थे उन लोगों को। लेकिन ये लोग आए नहीं। सुबह छः बजे से हम लोग इंतज़ार करते करते अभी आ रहे अभी आ रहे, छः बजे उन लोगों ने बोले हमको कि बोले हमारी थाना से टीम निकली है। छः बजे से सात बज गए, पता नहीं इतना कौन सा दूर थाना है कि एक घंटा लग गया। लेकिन जब वहाँ खड़े रहने के बाद मैंने समीर भाई को फ़ोन करी, समीर सैयद, उनको फ़ोन करी और उनको मैंने बोली कि भाई देखिए यहाँ पर ऐसे ऐसे हो रहा है, ये लोग बिल्कुल हेल्प नहीं कर रहे और अभी भी वो लोग इग्नोर कर रहे हैं और यहाँ वहाँ कर रहे हैं, आने को तैयार नहीं है। और फ्री हैंड फ़ोन रख के मैंने समीर भाई से बात करी थी। जब ये लोग ने सुने कि समीर भाई को मैंने फ़ोन की हूँ, उसके बाद ये लोग ने अपनी टीम निकालना शुरू की है कि हाँ चलो आ रहे। फिर ये लोग आए यहाँ पर, देखे करे, जब तक थाना की टीम नहीं आती, रेस्क्यू टीम नहीं आई थी। उसके थोड़ी देर बाद वो लोग आए। पहले वो लोगों ने इधर उधर की बातें किए कि नहीं यहाँ पानी गहरा है, पहले पानी गहरा था, पानी कम होने का इंतज़ार किए। जब पानी कम हुआ तो उनका बोलना है पानी बहुत कम हो गया है, हम लोग अब ये ना मोटर बोट नहीं निकाल सकते।
बस यही चीज़ चल रही थी। आप बोल रहे
तो अभी अभी सुबह के वक्त यहाँ पर सर्चिंग ऑपरेशन लोगों ने किया।
सर्चिंग ऑपरेशन में वो लोग ने बोट घुमाए, बोट घुमाए और फिर दो या तीन, नहीं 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 नहीं, सिर्फ वो लोग ने वो लिए थे, उनका वो जो टायर लेते वो था और रस्सी बांधे और अपने क्या बोलते हैं उन लोग का सेफ्टी जैकेट पहने, लेकिन अंदर कोई नहीं उतरा।
हाँ। मतलब गहराई में कोई उतर के चेक नहीं किया कि बॉडी है यहाँ नहीं है, क्या है?
सिर्फ वो रस्सी बांध के ऊपर जितना वो चल सकते थे सिर्फ उतना ही उन्होंने देखे, अंदर कोई उतरने को तैयार, बोले पचास फीट है, कोई बोलता दस फीट है, कोई बोलता आठ फीट है, सिर्फ यही चीज़ चल रही थी।
तो अभी यहाँ से जाते वक्त आप लोगों को क्या कहा है उन्होंने, कब आएंगे अब?
कल आएंगे।
कल आएंगे वो कल आएंगे वो।
कल आएंगे।
क्या मैं माँ हूँ, मेरा दिल होगा घर पे बैठने का, मैं बैठ सकती हूँ, उनका कल तक का मैं इंतज़ार कर सकती हूँ। मेरे घर का बड़ा बेटा था वो, क्या मैं इंतज़ार कर सकती हूँ? क्या उनके इंतज़ार पे बैठे रहूँ कि कल तक वो लोग शायद जवाब देंगे? बिल्कुल भी किसी को पड़ी नहीं है। बस ये है कि हम लोग बहुत उम्मीद लेके जाते, चाहे वो पुलिस चौकी हो चाहे वो फायर ब्रिगेड हो, बहुत उम्मीद लेके जाते कि शायद यहाँ से हमको हेल्प मिलेगी, इनको इसीलिए बिठाया गया है। लेकिन नहीं, वो लोग सिर्फ अपना नाम करने को बैठे, करना जो कुछ है वो हमको ही है। ये चीज़ बहुत अच्छे से समझ में आ गई है, इसीलिए अब हमको किसी से कुछ नहीं बोलना है, जितनी हमसे हो सकता है हम करेंगे।
तो अभी क्या आपके लोग ढूंढ रहे हैं यहाँ पर?
हाँ ढूंढ रहे, अभी थोड़ी देर में हमारे बच्चों की वोट आएगी, देख लेना आप लोग खड़े रह के, हमारे ही बच्चे गए हैं, ये लोग तो चले गए सब अपने अपने, अभी हमारे ही बच्चे आएंगे।
तो आपने सुना कि जिस तरह से जो परिवार के लोग हैं उनका कहना है कि वो लोग इनसे <clears throat> कहकर गए हैं कि वो अब बाद में आकर यहाँ पर सर्च ऑपरेशन करेंगे, क्योंकि पानी का बहाव जो है अब बढ़ रहा है। हालांकि कल भी इसी तरह का यहाँ पर पानी का बहाव था, लेकिन जो मुम्ब्रा के फायर ब्रिगेड के मुख्य अधिकारी हैं मिश्रा जी, उनसे भी हमने बात की तो उनका साफ कहना है कि पानी का बहाव तेज़ है, इसलिए हम अभी सर्च ऑपरेशन नहीं कर सकते हैं। शाम के वक्त जो है पानी जब उतार होगा पानी का, उस वक्त वो सर्च ऑपरेशन यहाँ पर शुरू करेंगे। लेकिन 24 घंटे से भी ज़्यादा समय का वक्त गुजर गया है, परिवार के लोग यहीं पर मौजूद हैं और जिस तरह से परिवार के लोग आरोप लगा रहे हैं वो भी आपने सुना है। लेकिन अब देखने वाली बात यह है कि जो अरबाज़ नाम का युवक इसमें छलांग लगाया है, उसे सर्च ऑपरेशन करके कब तक उसे उसकी डेड बॉडी को बाहर निकाला जाएगा, ये कह पाना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि ये भी बताया जा रहा है कि पानी का बहाव है, खर्डी रोड के तरफ भी बॉडी जा सकती है और पानी का जब उतार होता है तो इसलिए बॉडी रेती बंदर के तरफ भी मिल सकती है और यहाँ भी मिलने का अंदेशा लगाया जा रहा है, क्योंकि दलदल है यहाँ पर, अगर यहाँ फंसी होगी बॉडी तो हो सकता है यहाँ पर ही मिले। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि सर्च ऑपरेशन जिस तरह से हो रहा है, इसको लेकर जो है परिवार के लोग तरह-तरह के सवाल उठा रहे हैं। कैमरामैन हुसैन के साथ Islamuddin Khan, Prahar times, Mumbra.